दोस्तों Total solution milan में आप लोग का फिर से एक बार स्वागत है। तो दोस्तों आज का वीडियो एक इलेक्ट्रिक हॉट केटली जो होता है दोस्तों उसके switch के ऊपर है। तो केटली जो है दोस्तों पूरा डेड है। तो मैं पहले भी एक बार वीडियो बनाया था कि switch अगर ख़राब हो जाता है तो उसको नया लगाना पड़ता है, और अगर नया नहीं मिलता है तो आप जो है switch को रिपेयर करके भी लगा सकते हो। तो देखिए मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड में रख के जब इसको हम चेक करते हैं तो देखिए switch बिल्कुल जो है डेड बता रहा है, इसमें कोई भी वैल्यू शो नहीं कर रहा है। तो इस switch को आप रिपेयर कर सकते हैं दो तीन ट्रिक से, कैसे इसका जो पिन है, जो पत्ती रहता है दोस्तों, उसको साफ कर सकते हैं। क्योंकि इसमें प्रॉब्लम होता है कि इसमें जब वोल्टेज गुजरता है तो ये बहुत ही हीट हो जाता है, और दोस्तों तब जाके ये पत्ती थोड़ा सा आ, अगर सल्फर या कार्बन आ, कुछ भी जम जाता है इसके अंदर काला सा, तो उसमें लूज कांटेक्ट हो जाता है। और इसका एक पत्ती जो है थोड़ा सा पतला रहता है, तो इसीलिए वो थोड़ा सा डिस्टेंस बन जाता है और switch काम करना बंद कर देता है। तो इसको आप सही कर सकते हो। तो ये देखिए आ, हम दो तीन ट्रिक्स दिखाएंगे। तो जो पॉलिश पेपर होता है दोस्तों, पॉलिश पेपर से आप आहिस्ता आहिस्ता करके इसको घिसोगे तो इसके ऊपर में जो काला सा कार्बन जम गया है वो हट जाएगा। ऐसे करके आपको आहिस्ता आहिस्ता करके घिसना है, क्योंकि आप इस पत्ती को ऊपर वाला जो पत्ती है दोस्तों उसको आप सीधा कर नहीं सकोगे, और सीधा करोगे तो वो इतना हार्ड होता है वो टूट जाएगा। और दूसरा जो पत्ती रहता है दोस्तों निचले हिस्से में, तो उसको आप टेढ़ा या सीधा कर सकते हो, और वो थोड़ा टेंशन कम रहता है उसमें, तो इसलिए वो पत्ती ख़राब नहीं होता है। तो ये देखिए ऐसे करके भी आप पॉलिश पेपर इसके निचले हिस्से में डाल के आप इसको घिस के जो है कार्बन को हटा सकते हो। ये देखिए ऐसे करके भी आप साफ कर सकते हो। और एक ट्रिक्स हम बताएंगे, उससे भी आप उसको अच्छे से साफ कर सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको छोटा सा जो ट्यूनिंग स्क्रू ड्राइवर मिलता है आ, वो चाहिए। और एक देखिए निचले वाला पत्ती को आप पॉलिश पेपर को पलट के आप इसको ऐसे करके घिस सकते हो, और नहीं तो निचले वाला जो पत्ती है दोस्तों उसको आप ऊपर में उठा के भी कर सकते हो। और पहले आप ऐसे करके देखो, अगर ऐसे हो जाता है तो सही है, और नहीं तो हम इसको ऊपर उठा के भी दिखाएंगे कि कैसे इसको घिस के आप साफ कर सकते हो।
तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा देना नया नया वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। वीडियो के ऊपर आई बटन में क्लिक करके आप बिना वीडियो देख सकते हो। ये देखिए पत्ती को आहिस्ता आहिस्ता करके आप थोड़ा सा टेढ़ा करोगे तो ये बाहर ये देखिए निकल गया। आप अब पॉलिश पेपर से आप इसको अच्छे से घीस के साफ कर सकते हो। एकदम देखिए चकाचक करने लगा, जो कि पहले कार्बन से भरा हुआ था। बार बार फ्लैश होने के कारण जो है इसमें कार्बन जम जाता है। आप देखिए स्विच को पलट के आप ट्यूनिंग स्क्रू ड्राइवर से जो पत्ती है, जो हार्ड वाला पत्ती है दोस्तों, उसको ये निचले हिस्से में दो छेद है, यही से आप स्क्रू ड्राइवर डाल के उसको साफ कर सकते हो, उसका कार्बन जो है कार्बन को हटा सकते हो। ये देखिए हम अच्छे से इसको घिसेंगे स्क्रू ड्राइवर से तो बिल्कुल साफ हो जाएगा। तो देखिए आपको थोड़ा सा दिख रहा है ऊपर से, एकदम बिल्कुल अच्छे से साफ हो जाएगा। उसके बाद आपको देखना पड़ेगा कि दोनों पत्ती जो है एक पत्ती के साथ दूसरा पत्ती जुड़ा है, क्योंकि ये दोनों टच होने पे ही स्विच ऑन होता है। आप ये देखिए निचले वाला पत्ती को हमने अंदर डाल दिया है। आप देखिए इसको फिर से हम बाहर निकालेंगे क्योंकि थोड़ा सा डिस्टेंस बन गया है। अब थोड़ा इसको ऊपर के तरफ हम टेढ़ा करेंगे कि दोनों पत्ती एक साथ जो है टच होके रहे। ये देखिए फिर से हम इसको नीचे में डाल दिया हूँ। अब देखिए हम इसको कंटिन्यूटी टेस्ट करेंगे मल्टीमीटर में। तो ये देखिए दोनों पत्ती में हम जब टच करते हैं कंटिन्यूटी दिखा रहा है। अब पत्ती को थोड़ा सा नीचे के तरफ हम प्रेशर करेंगे तो ये ऑफ हो जाएगा। ये देखिए मेरा जो है अभी स्विच काम करने लगा है। ये देखिए अब हम ऊपर वाला ढक्कन को लगाएंगे, स्विच का ढक्कन। तो ये लगाना थोड़ा सा मुश्किल है दोस्तों, लेकिन आप गौर से देखोगे तो बहुत ही आसानी से आप इसको कर सकोगे। तो ये देखिए मेरा स्विच ऑन ऑफ हो रहा है। <clears throat> तो ये देखिए स्विच को लगाने के लिए पहले हम यहीं पे इसको सीधा करके बैठा लेंगे जैसे बैठता है। ये देखिए आप दोस्तों एक छोटा सा ट्रिक है, ये स्प्रिंग को जो है यहीं पे फंसाना होगा आपका, ऐसे करके ऐसे रहेगा स्प्रिंग।
फिर जाके आपका switch बहुत ही आसानी से बैठ जाएगा। तो ये देखिए अब पिछले वाला जो लॉक है switch का उसमें हम फंसा देंगे। उसके बाद जो है ये देखिए ऐसे करके पिछले वाला लॉक को हमने फंसा दिया है। अब स्प्रिंग को इसके अंदर जो है हम ऐसे करके बैठाएंगे। देखिए ऐसा थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, स्लिप हो रहा है दोस्तों। ये देखिए ऐसे करके यहीं पे जो कट बना रहता है स्प्रिंग में, तो ये switch का जो ढक्कन है इसका दोनों साइड में वो कट बना है, तो वहीं पे फंस जाएगा। उसके बाद स्प्रिंग को ऐसे करके बैठा के आपको ऊपर से थोड़ा सा प्रेशर करना है। ये देखिए थोड़ा सा आप ऐसे करके प्रेशर करोगे तो switch एकदम ये देखिए लग गया। अब देखिए मेरा switch एकदम बिल्कुल सेट हो गया है। अब इसको आप आसानी से ऑन ऑफ कर सकते हो। तो मैं फिर से मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड में रख के आ, switch का हम कंटिन्यूटी दिखाते हैं। ये देखिए switch ऑन करने से आपका मल्टीमीटर में कंटिन्यूटी दिखाएगा और ऑफ करने से ये देखिए ऑफ हो गया। फिर से ये देखिए ऑन हो रहा है, फिर से ये देखिए ऑफ हो रहा है। तो बहुत ही आसानी से आप switch को रिपेयर कर सकते हो। मैंने पहले भी वीडियो बनाया था, लेकिन उस टाइम आपको दिखाने के टाइम में जो switch का पत्ती है वो टूट गया था, तो अभी इस वीडियो में हमने क्लियर कर दिया। तो okay, thank you watching my video.